अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं bakery items, उसमें Puff Pastry के यूजेज करेंगे हम और Puff Pastry से हम Saltish Biscuit बनाएंगे ट्विस्टेड, साइड बाय साइड हम sweetbiscuits बनाएंगे एंड Puff Pastry से हम patties बनाएंगे। और बेसिकली आपको इसके लिए Puff Pastry sheets चाहिए या Puff Pastry किसी भी फॉर्म में आपके पास हो वो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। मेक it sure कि आप Puff Pastry जब भी यूज़ करें तो टू आवर्स बिफोर फ्रीज़र से निकाल के रख लें उसको, ताकि वो थोड़ा डीफ्रॉस्ट हो जाए, क्योंकि हार्ड Puff Pastry आपको अच्छा आउटपुट नहीं देगी। इसके लिए हमें जिन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है उसमें Puff Pastry और चेडर और मोज़रेला चीज़ मैंने लिया है। साइड बाय साइड मैंने चिकन मैरिनेट किया था फर्स्टली, और बोन्स वाला चिकन था और उसको बॉईल करते हुए काली मिर्च नमक डाला था। लेटर ऑन मैंने जब उसको बोन से सेपरेट किया था तो उसके अंदर मैंने soya sauce, vinegar, mustard sauce और रेड चिली, रेड चिली थोड़ी सी डाली थी और साथ में मैंने केचप डाला था। अब आप देख सकते हैं कि हम थोड़ा सा मैदा स्प्रेड करेंगे अपने काउंटर पे और मेरे पास Puff Pastry sheets हैं जो कि मैंने टू आवर्स बिफोर मैंने फ्रीज़र से निकाल दी थी। थोड़ी सी ये मतलब प्रॉपर डीफ्रॉस्ट हो चुकी हैं। आप इसको टैप करेंगे जैसे मैंने पहले ला, लास्ट रेसिपी में आपको बताया था। टैप करने के बाद सॉफ्ट हैंड से आप इसको बेलेंगे। प्री हीट कर लें अपने ओवन को वन सेवेंटी डिग्रीज़ तक और इसके बाद आप ये प्रोसेस स्टार्ट करें, ताकि जब तक आप ये प्रोसेस करें तब तक आपका ओवन प्रॉपरली हीट अप हो चुका हो। इसको आप स्ट्रिप्स की फॉर्म में कट करेंगे। अगर आपके कॉर्नर्स अनइक्वल हैं तो आप उनको इक्वल बैलेंस कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि ये स्ट्रिप्स की फॉर्म में कटिंग हुई हुई है और कुछ स्क्वायर फॉर्म में मैंने छोड़ दिए हैं। अब आप बेकिंग शीट के ऊपर, बेकिंग डिश के ऊपर फॉइल रखेंगे और उसके बाद ट्विस्ट, जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ उस तरह से ट्विस्ट करके आप अपने बिस्किट्स को रख दें। आप इनको टाइज की शेप दे सकते हैं, जो सी शेप आप देना चाहें वो दे सकते हैं। देख सकते हैं आप, मैंने डिश के ऊपर प्रॉपर इसको सेट कर दिया है। एग आप लेंगे, उसको फेंट लें, उसके बाद इसको किसी भी ब्रश की मदद से एग बिस्किट्स के ऊपर रखेंगे, लगाएंगे। इससे ये होगा कि बहुत खूबसूरत कलर आपका जब बेक बेक हो चुकेगा तो आपको खूबसूरत कलर की फॉर्म में ये बिस्किट्स नज़र आएंगे। कुक तो ऑलरेडी वो हो जाएंगे, लेकिन to make it more beautiful आप इसके ऊपर एग अप्लाई करें।
सारे बिस्किट्स के ऊपर एग अप्लाई करेंगे। आप स्वीट बनाना चाहते हैं तो कैरेमल सॉस डाल सकते हैं। अगर कैरेमल सॉस नहीं बना रहे हैं तो इंस्ट फॉर इंस्टेंट you know काम करने के लिए आप शुगर उसके ऊपर कोट कर सकते हैं। कैरेमल सॉस बनाना मैं आपको किसी टाइम पे नेक्स्ट सिखाऊंगी इंशाल्लाह। अभी मैं आपको जस्ट शुगर पुट करके दिखाऊंगी कि उसके साथ आपका कैसा आउटपुट आएगा आपके बिस्किट्स का। आप देख सकते हैं, आप सब बिस्किट्स के ऊपर एग को अप्लाई करें ताकि वो ब्यूटीफुल शेप में आपके पास कुक होके मिले। ये टू सेपरेट टाइम्स में मैं करूँगी क्योंकि एक टाइम पे एक शीट लाइक एक डिश में रखूँगी अपने ओवन के अंदर। नेक्स्ट टाइम फिर मैं आपको पैटी नेक्स्ट उसके ऊपर बताऊँगी। देखिए, आप किसी भी स्पून की हेल्प से इसको स्प्रेड कर सकते हैं शुगर को। देखिएगा इक्वल अमाउंट में हो, बहुत ज़्यादा अगर आपके डिश के ऊपर गिरेगा तो वो भी कैरेमलाइज हो जाएगा और आपके बिस्किट्स का कलर डार्क कर देगा। अगर आपको डार्कर शेड के बिस्किट्स पसंद हैं तो you can go for that, otherwise आप little amount of sugar apply करें तो वो अच्छा आउटपुट आपके सामने आ जाएगा इंशाल्लाह। आप देख सकते हैं स्क्वायर जो कट की हुई हैं patties, patties बनाने के लिए वो मैंने साइड पे रखी हैं। और आप देख लें ये 170 डिग्रीज़ पे मैंने हीट अप किया है, प्री हीटेड ओवन है। 15 टू 20 मिनट्स जितना हमारा टाइम लगा था उतनी देर में ये प्री हीट हुआ है। और अब ये डिश मैं अंदर रख रही हूँ साइड बाय साइड जब तक वो होते हैं। ये मैंने आपको चिकन बनाने की रेसिपी बताई है। और अगर आपको स्पाइस ऐड करना है तो और ज़्यादा चिलीज़ ऐड करें। मैंने basically red chilli less add की है। आप स्पून स्पून की मदद से इसको अपने patties बनाने के लिए रख लें जितना भी आपने वो फिलअप करना है। मेक it sure कि बहुत ज़्यादा फिलअप करेंगे तो वो फट के बाहर आ जाएगा आपका बैटर। सो इतना ज़्यादा फिलअप ना करें क्योंकि इसके ऊपर हम लोगों ने चीज़ भी ऐड करना है। बड़े साइज़ के बनाना चाहते हैं आप बड़े भी बना सकते हैं। मैंने स्मॉल बाइट्स बनाई हैं ताकि इजीली वो आप एडेबल हो सकें। कॉर्नर्स छोड़ेंगे ताकि कॉर्नर्स को हमने बाद में ज्वाइन करना है। चेडर एंड मोज़रेला दोनों चीज़ मैंने मिक्स की हैं, श्रेडेड हैं ये दोनों। पूरे पूरी आप बार्स की फॉर्म में नहीं रखें, मैंने श्रेडेड की है, मुझे इस तरह कन्वीनियंट लगा। अगर आप बार की फॉर्म में रखना चाहते हैं आप स्मॉल बार्स कट करें, लेकिन मेक it sure कि वो सेंटर प्लेस पे आएँ, कॉर्नर्स पे ना ना लगें।
उसके ऊपर दूसरा हाफ पोर्शन रखेंगे, स्क्वायर कट जो मैंने की हुई शेप्स हैं। साइड्स को ज्वाइन करेंगे आप किसी फोक की मदद से ज्वाइन कर सकते हैं, आप चाहें तो उसको ट्विस्ट कर लें। मैंने फोक की मदद से इसको शेप भी दी है, साथ में इनको ज्वाइन भी किया है। मीनवाइल आपके बिस्किट्स तैयार हो रहे हैं। बिस्किट्स प्रिपरेशन के लिए ऑलमोस्ट 15 मिनट्स लगेंगे। फूल तो हो जाएंगे, लेकिन आप देख लेंगे जब उनकी प्रॉपर खूबसूरत अपेरेंट लुक आ जाए तब आप उनको बाहर निकाल दें। जो बैटर बाहर निकल रहा है कोशिश करें उसको या तो बाहर निकाल दें पूरा कम्प्लीटली और कॉर्नर्स को प्रॉपर आप क्लोज़ कर दें, वरना आपके बॉयल होते लाइक आपकी कुक होते हुए या बेक होते हुए वो बाहर ना आए। कॉर्नर्स को प्रॉपर बंद कर लिया, आप देख सकते हैं इतनी खूबसूरती इसकी लुक आई है। और ये हमारे बिस्किट्स प्रिपेयर हो गए इतनी देर में। अब नेक्स्ट शीट हमने दोबारा तैयार की है और इसके ऊपर हम patties रखेंगे। ये चिकन चीज़ patties है। नेक्स्ट टाइम मैं आपको और न्यू रेसिपीज़ बताऊंगी patties बनाने की। ये स्क्वायर शेप में हमने की है, इसके ऊपर भी हम अप्लाई करेंगे। सेम 170 डिग्रीज़ तक ही हमारा ओवन प्री हीट होगा। आप पहले ये रख लें, उसके बाद बाकी बिस्किट्स को अपने प्लेट में या डिश में सेटल डाउन कर देंगे। It will also take 15 to 20 minutes. और ये आप देख सकते हैं ये रेडी हो गए हैं। और twisted biscuits, sweet biscuits and patties are ready and it is very easy recipe, you can go for it. और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको मुझे रेस-, मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।